नमस्कार, स्वागत है LNMU Notes में। LALIT NARAYAN MITHILA UNIVERSITY DARBHANGA LNMU Darbhanga ने 20 जून 2024 को जो Session 24-26, सॉरी Session 24 से 28 BA BSc BCom में admission के लिए merit list 1st semester का जो merit list जारी किया गया था उसको cancel कर दिया गया है, रद्द कर दिया गया है। अब जो है वो दोबारा फिर से merit list जो है वो जारी किया जाएगा और नए सिरे से जारी किया जाएगा। नया आरक्षण, नया रिजर्वेशन, नया कैटेगरी लिस्ट जो है वो जो पुराना होता था उसके हिसाब से जारी किया जाएगा। रद्द क्यों किया गया है, जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि बिहार में जो है वो 65% आरक्षण देने का बात किया गया था बिहार सरकार के द्वारा, लेकिन जो पटना हाई कोर्ट है, पटना हाई कोर्ट ने जो है वो आरक्षण 65% आरक्षण को रद्द कर दिया गया है, उसको असंवैध-, असंवैधानिक जो है वो करार दिया है। तो इसी के वजह से जो है वो LALIT NARAYAN MITHILA UNIVERSITY ने जो Session 24-28 का merit list है उस merit list को जो है वो रद्द कर दिया गया है। तत्काल प्रभाव, यहाँ पे आप देख सकते हैं तत्काल प्रभाव से रद्द किया जाता है 24-28 का जो भी merit list जारी किया गया था। अब नए सिरे से नए, नया जो है वो merit list जारी होगा, जैसे जारी हुआ था वैसे ही लिस्ट जारी होगा, लेकिन उसमें जो 65% कैटेगरी, रिजर्वेशन कैटेगरी था, इसी, जो EBC है, OBC जो है, उसके बाद SC ST को जो 65% सीट दिया गया था और ज-, जिसमें EWS भी शामिल है, तो उसके हिसाब से जो लिस्ट जारी किया गया था उस लिस्ट को जो है वो रद्द करके, cancel करके, उसको जो है वो हटा के अब नया लिस्ट बनाया जाएगा और उस नए लिस्ट को फिर से वेबसाइट पे अपलोड किया जाएगा। और अभी जाइएगा आप अगर LNMUnotes dot in या फिर L N M U dot A C dot in university के ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो आपको सूचना मिल जाएगा। और वहाँ पे देखिएगा जो और यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट से, अ, PDF जो है वो हटा लिया गया है, जो भी PDF था वो हटा लिया गया है, merit list खारिज कर दिया गया है, cancel कर दिया गया है। उस merit list पे admission नहीं होगा और जो भी merit list होगा, जो भी नया merit list जारी होगा उसके लिए आपको अपडेट कर दिया जाएगा। फिलहाल जो भी merit list था यूनिवर्सिटी के द्वारा Session 24-28 के लिए उसको cancel कर दिया गया है, इतना समझ लीजिए। cancel क्यों किया गया है, क्योंकि, अ, जो बिहार सरकार का 65% आरक्षण था उसको जो है वो high court, Patna high court ने जो है वो cancel कर दिया गया है। और पटना हाई कोर्ट को, अ, हाई कोर्ट के फैसले को देखते हुए यूनिवर्सिटी ने भी जो है वो merit list cancel कर दिया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले अपडेट के साथ LNMU Notes के यूट्यूब चैनल पे।